नमस्ते दोस्तों, सलमान भाई की फिल्म टाइगर थ्री अभी चल रही है और उनकी अगली फिल्म का इंतज़ार शुरू हो गया है। असल में उन्होंने जूम चैनल को एक इंटरव्यू दिया जिसमें अपने अगले प्रोजेक्ट का खुलासा टाइप कर दिया कि उनकी अगली फिल्म होगी the bull. तो बस शुरू हो गया इंतज़ार इंतज़ार। सलमान भाई ने दो ही चीज़ें तो कमाई हैं, एक तो इस उम्र में भी बच्चे बुजुर्ग सब उन्हें भाई कहते हैं और दूसरी चीज़ कि उनकी फिल्म का लोगों को इंतज़ार रहता है। तो the bull आने के पहले ही इस फिल्म की चर्चा शुरू हो गई है कि भाई क्या है ये फिल्म, क्या कहानी है, कब रिलीज़ होगी और कौन इसका डायरेक्टर होगा। शूट तो शायद अगले महीने ही शुरू हो जाए दिसंबर में, और इसके डायरेक्टर Vishnu Vardhan होंगे। विष्णु की पिछली फिल्म शेरशाह हिंदी में उनकी डेब्यू थी और खूब पसंद की गई। इससे पहले वो तमिल फिल्में डायरेक्ट कर चुके हैं, वही the bull के भी डायरेक्टर होंगे और Karan Johar इस फिल्म को बनाएंगे। अब आपको एक टास्क देता हूं, इस साल जिन फिल्मों की सबसे ज़्यादा चर्चा रही है उनके डायरेक्टर्स का नाम याद कीजिए। जवान सबसे ज़्यादा चली, उसके डायरेक्टर एटली थे। एनिमल की चर्चा ज़ोरों पर है, इसके डायरेक्टर संदीप रेड्डी वेंगा हैं। ये सब साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के tried and tested super hit directors हैं जिनकी फिल्में हिंदी में भी कमाल कर रही हैं। उसी कड़ी में Vishnu Vardhan भी शामिल होते दिख रहे हैं। अब आप क्रोनोलॉजी समझिए। वैसे हमें नॉर्थ साउथ से ज़्यादा मतलब सिनेमा से है, जो सबसे अच्छा बनाए और हमारा मनोरंजन करे, बस वही बेस्ट। तो the bull की कहानी क्या होगी, इस पर कुछ बेसिक बातें पता चली हैं। पैंतीस साल के फिल्मी करियर में salman khan की पहली बायोपिक है और Operation Cactus पर based है। ये ऑपरेशन सन उन्नीस सौ अट्ठासी में मालदीव्स में हुआ था, वही जिसको अमीरों का गोवा कहा जाता है और सेलेब्स वहाँ से वेकेशन की फ़ोटोज़ डालकर Instagram को पाट देते हैं। खैर, तो Operation Cactus के पीछे की कहानी ये है कि मालदीव्स के दूसरे राष्ट्रपति अब्दुल गयूम के तख्ता पलट की कोशिश तीन नवंबर उन्नीस सौ अट्ठासी को हुई थी। उसी दिन वो अपने पॉलिटिकल दौरे पर भारत आने वाले थे। इनफैक्ट वो मालदीव से प्लेन में बैठ के निकल चुके थे, लेकिन यहाँ के पीएम राजीव गांधी को चुनावी रैली के चक्कर में कहीं जाना था, तो इनको कह दिया कि आप बाद में आओ, आराम से बैठा जाएगा। अब मालदीव्स में विरोधी तैयार बैठे थे कि अब्दुल गयूम भारत जाएं और इधर हम उनकी कुर्सी पर कब्जा कर लें। मुख्य विरोधी थे इब्राहिम नासिर, जो पहले राष्ट्रपति रह चुके थे। सब उनके इशारे पर हो रहा था। उनकी तरफ से श्रीलंका का militant organisation People's Liberation Organisation of Tamil Eelam यानी प्लोटे के लड़ाके लगे हुए थे। ये संगठन एल टी टी ई यानी लिट्टे से अलग था जिसने राजीव गांधी की हत्या कराई थी। हाँ, इसका मुखिया महेश्वरन कभी एल टी टी ई का लेफ्टिनेंट था। इनका एक साथी बिजनेसमैन अब्दुल लतीफ़ी भी था। तो ये सब वहाँ प्लानिंग कर रहे थे तख्ता पलट की, लेकिन अब्दुल गयूम भारत गए नहीं।
वहाँ विद्रोहियों ने मालदीव्स की राजधानी माले के सरकारी बिल्डिंग्स पर, एयरपोर्ट्स पर, पोर्ट्स पर, टीवी और रेडियो स्टेशंस पर कब्जा कर लिया। पूरी राजधानी मिलिटेंट्स के कब्जे में आ गई तो एजुकेशन मिनिस्टर को अगवा करके प्रेसिडेंशियल पैलेस पर भी कब्जा कर लिया। हालात खराब होने लगे तो मालदीव्स के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने राष्ट्रपति को डिफेंस मिनिस्टर के घर पहुंचा दिया, सुरक्षित कर लिया। फिर दूसरे देशों में फोन घुमाया जाने लगा। पाकिस्तान, यूके, अमेरिका, श्रीलंका, सिंगापुर और भारत से मदद मांगी गई। सिंगापुर, पाकिस्तान और श्रीलंका ने कह दिया कि हमारे पास भाई साहब इतनी ज़्यादा मिलिट्री नहीं है कि जो निपट सके। बाकी देशों ने मजबूरी बताई कि तुम्हारा इंटरनल मैटर है, तुम खुद निपटो। लेकिन भारत से प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने सारे काम छोड़कर मालदीव्स की मदद का काम शुरू कर दिया। तीन नवंबर की रात Operation Cactus शुरू हुआ और ब्रिगेडियर फारूक बुलसारा की अगुवाई में भारतीय पैराट्रूपर्स आगरा के बेस से उड़ान भरकर 2000 किलोमीटर दूर मालदीव्स पहुंचे और ये लोग मदद मांगने वाला फोन आने के सिर्फ 9 घंटे बाद आगरा से निकल चुके थे। मालदीव्स पहुंचने में पाँच घंटे लगे और इन घंटों का इस्तेमाल प्लान बनाने में किया गया। मालदीव्स के हुलहुले एयरपोर्ट पर पैराट्रूपर्स उतरे क्योंकि अंदाज़ा था कि वहाँ मिलिटेंट्स नहीं होंगे। अंदाज़ा सही था और वहाँ से हमारे जवान माले पहुँचे। फिर दो टीमें निकलकर आगे गईं, एक ने राष्ट्रपति को रेस्क्यू किया और दूसरी ने मिलिटेंट्स के साथ मोर्चा संभाला। चार नवंबर की सुबह तक सारा मामला कंट्रोल में था, मिलिटेंट्स का सफाया हो चुका था। मालदीव्स के राष्ट्रपति को सेफ जगह पहुंचा दिया गया था, जहां से ब्रिगेडियर बुलसारा ने राजीव गांधी को फ़ोन लगाया और अब्दुल गयूम ने उन्हें thank you बोला। पूरी दुनिया में भारत के इस ऑपरेशन की तारीफ़ें हुई। ऑपरेशन बहुत तेज़ी से हुआ था, लेकिन मैंने बहुत शॉर्ट में बताया है ताकि आपको थोड़ा बहुत अंदाज़ा लग जाए इसका। पूरी कहानी तो भाई फिल्म में देखना, नहीं तो सारा मैटर ही खत्म हो जाएगा, पूरा स्पॉइलर थोड़ी देना है। तो जिन ब्रिगेडियर बुलसारा ने इस ऑपरेशन की अगुवाई की थी, salman khan उन्हीं का रोल करने वाले हैं, तभी इसका नाम the bull है। अब देखना यह है कि salman khan ब्रिगेडियर बुलसारा के कैरेक्टर के साथ कितना न्याय कर पाते हैं। आपको क्या लगता है कि बायोपिक में काम करना सलमान भाई के लिए कितना चैलेंजिंग रहेगा? कमेंट करके बताना नीचे। और फिर उसके बाद यही रिक्वेस्ट है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, Facebook पर, इंस्टा पर, एक्स पर, सब जगह फॉलो कर लीजिए। और ये जो बैकग्राउंड से आवाज़ें आ रही हैं, ये मेरी बेटी चिल्ला रही है, इसको चुप कराना मुश्किल ही नामुमकिन है, पहले ही बता चुके हैं। तो अभी चलते हैं, लौट के मिलते हैं। नमस्ते।